हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आप लोगों का स्वागत है Manoj Kumar Das classes में। आज हम लोग class 10 jac board का MATHS में जो है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म से कुछ क्वेश्चंस लाए हैं जो कि आपके एग्जाम में बहुत सपोर्टेबल होगा। तो चलिए चलते हैं वीडियो में। देखिए इसमें जैसे अनुपातों की तुलना, ग्राफीय निरूपण और बीजगणितीय निरूपण। जब दो समीकरण दिया हुआ है जिसमें A one by A two, B one by B two, A one by A two, B one by B two, C one by C two, देखिए इसमें दिया हुआ है। अब अगर A one by A two not equal to B one by B two रहता है तो प्रतिच्छेदित करती हुई रेखाएं, इसको आप थोड़ा क्वेश्चन में देख लेंगे तो और क्लियर होगा। थोड़ा क्वेश्चन में दिखाते हैं आपको। चलिए जैसे ये वाला क्वेश्चन में हम लोग देख सकते हैं, जैसे ये वाला क्वेश्चन है तो ये है ए फाइव, ए वन फाइव हो गया, बी वन कि, ए, ए टू कितना हो गया सेवन, ठीक है। ऐसे ही A one A two, B one B two, C one C two, ठीक है। तो जब हम लोग क्वेश्चन में जाएंगे तो हम लोग सॉल्व करेंगे, पहले उसको देखते हैं हम लोग, ठीक है। इसमें देखिए क्या है, जैसे A one by A two not equal to B one by B two होगा तो प्रतिच्छेदित करती हुई रेखाएं होंगी और उसका केवल एक हल होगा, अद्वितीय हल। जैसे मतलब इसमें सपोज कर लीजिए कि एक फिगर कुछ इस टाइप का बनेगा, एक पॉइंट में ही ये प्रतिच्छेदित करेगी, ठीक है। तो ये A one by A two equal not equal to B one by B two होता है, तब ऐसा होता है, ठीक है। अब दूसरा में है A one by A two equal to B one by B two equal to सभी, सभी मतलब बराबर हो, जैसे one by two, one by two, one by two या फिर three by five, three by five, three by five सब में हो तो संपाती रेखाएं होंगी जिसमें अपरिमित रूप से अनेक हल। अब संपाती रेखा क्या है, जैसे ये लाइन है, इसके ऊपर में ही, ऊपर में ही और सेम टू सेम लाइन होगा, ठीक है। तो जैसे वो सेम कटेगा तो संपाती रेखाएं उसमें हो जाएगी, ठीक है। अपरिमित रूप से इसका अनेक हल है, एक्स और वाई का वैल्यू बहुत सारा होगा, ठीक है। अब इसमें देखिए A one by A two equal to B one by B two, लेकिन C one by C two नहीं बराबर होना चाहिए, तब क्या होगा, समांतर रेखाएं, मतलब जो लाइन होगा दोनों आपस में समांतर होगा, कहीं पर ही कटेगा नहीं आपस में, तो कोई हल नहीं होगा, कि एक्स और वाई कहीं कटेगा ही नहीं तो हल नहीं निकलेगा, ठीक है। तो इसी हिसाब से हम लोग का जो क्वेश्चन आने वाला है उसको चलिए चलते हैं, सॉल्व करते हैं उसको। अब क्वेश्चन नंबर वन में देखते हैं, अनुपातों की तुलना कर ज्ञात कीजिए कि निम्न समीकरण युग्म द्वारा निरूपित रेखाएं एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, समांतर है अथवा संपाती है। एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, समांतर या संपाती आपको बताना है। तो इसके पहले चलिए इसको पहले हम लोग ए वन क्या है, ए वन बराबर फाइव, आप इक्वेशन को लिख सकते हैं A one by equal to one, sorry A one equal to five, A two equal to कितना है seven, B one B two, B one और बी टू और C one by C two, ठीक है। पहले वैल्यू सब हम लोग रख लेंगे देख के, माइनस फोर बाई सिक्स, इधर माइनस फोर इधर सिक्स हो गया, ठीक है। और सी वन एट और यहाँ माइनस नाइन, ठीक है। अब इसको हम लोग A one by A two जैसा लिखा हुआ था वैसे हम लोग लिखते हैं, तो A one by A two five by seven, ठीक है, B one by B two four by seven six minus four by six तो कटेगा, टू टू या फोर, टू थ्री या सिक्स, ठीक है, माइनस टू बाई थ्री हो गया यही। और C one by C two तो एट बाई माइनस नाइन, ये नहीं कटेगा। तो यहाँ देखिए A one by A two, इसको एक बार और क्लियर है, A one by A two not B one by B two, जब ऐसे ही आ गया, पहला में ही नॉट इक्वल टू आ गया, तो ये क्या हो गया, याद कीजिए, पहले इसमें देख लीजिए, देखिए क्या था, प्रतिच्छेदित करती हुई रेखाएं, तो इसका केवल एक हल है, ठीक है, प्रतिच्छेदित करती हुई रेखाएं हैं, तो आप इसमें क्या लिखेंगे, प्रतिच्छेदित करती रेखाएं हैं, यानी कि एक बार क्वेश्चन में देख लेते हैं, प्रतिच्छेदित करती रेखाएं, ठीक है, इसको आप लोग लिख लेंगे, प्रतिच्छेदित करती हुई रेखाएं हैं, अतः यह प्रतिच्छेदित करती हुई रेखाएं हैं, करती हुई रेखाएं हैं, ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, इसमें क्या है देखिए, A one equal to A two equal to, सब एक बार लिख लेंगे तो इसके बाद आसानी से हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। B one B two, C one C two, C one C two, A one कितना है नाइन एटीन, यहाँ थ्री, यहाँ सिक्स, यहाँ ट्वेल्व, यहाँ ट्वेंटी फोर, ठीक है। अब हम लोग इसमें A one by A two ये सब लिख लेंगे जैसे लिखा हुआ था, लिखना रहता है A one by A two equal to क्या, नाइन बाई एटीन, देखिए कट रहा है, नाइन वन या नाइन, नाइन टू या एटीन, मतलब वन बाई टू आ गया। B one by B two यहाँ भी लिख सकते हैं, इसमें नीचे भी लिख सकते हैं, B one by B two equal to क्या हो गया, इसमें थ्री बाई सिक्स ये भी कट गया, वन बाई टू आ गया। और C one by C two, C one by C two equal to क्या हो गया, twelve by twenty four, one by two. सब में देखिए one by two, one by two, one by two आ गया। इसमें हम लोग क्या लिख सकते हैं, देखिए इसमें जैसे इसमें A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two, इसमें क्या होगा देख लीजिए एक बार पीछे जो लिखा हुआ था, ये जो है आपका सभी बराबर है तो संपाती रेखाएं, मतलब अपरिमित रूप से अनेक हल है, संपाती रेखाएं, इसमें क्या हो जाएगा, अपरिमित रूप से अनेक हल है, अतः हाँ यह अपरिमित रूप से रूप से अनेक हल है, यहाँ लिख दीजिएगा, यहाँ अपरिमित रूप से अनेक हल है, इसको आप लिख सकते हैं, ठीक है। ये हो गया वन का टू कंप्लीट। चलिए क्वेश्चन नंबर टू में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन का थ्री, देखिए यहाँ क्या है, A one A two, B one B two, C one C two, क्या है, ए वन कितना है सिक्स, यहाँ कितना है टू, यहाँ कितना है बी वन का माइनस थ्री, और यहाँ वाई है यानी कि माइनस वन, क्या हो गया minus one, C one ten और सी टू नाइन, ठीक है। अब A one by A two क्या होगा, A one by A two six by two, three by one, B one B two, B one B two कितना है माइनस थ्री माइनस वन, ये कैंसिल हो जाएगा तो ये भी थ्री बाई वन हो जाएगा, यानी थ्री भी लिख सकते हैं आप। C one by C two, C one by C two आ गया टेन बाई नाइन, ये अलग हो। देखिए यहाँ, यहाँ A one by A two, A one by A two equal to B one by B two not equal to C one by C two, क्योंकि C one by C two बराबर नहीं है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा देखिए, इसमें देखिए यहाँ पर ये वाला है तो यानी कि समांतर रेखाएं, क्या है समांतर रेखाएं, कोई हल नहीं है, कोई हल नहीं, समांतर रेखाएं, ठीक है। और उसमें संपाती लिखना था, इसका सेकंड वाला में जो था ना उसमें संपाती लिखेंगे, इसमें समांतर रेखाएं, अतः यह समांतर रेखाएं हैं, यानी कि कोई हल नहीं है। तो इसमें आपको समांतर रेखाएं लिखना था, और सेकंड वाला में आपको लिखना था संपाती है, ठीक है, क्योंकि वो एक दूसरे में कट रहा था ऊपर में, तो संपाती लिखना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, अनुपातों की तुलना कर ज्ञात कीजिए कि निम्न रैखिक समीकरण के युग्म असंगत है, संगत है या असंगत। संगत और असंगत समझिए बात को पहले। संगत जब कहीं एक भी पॉइंट में अगर कट रहा है या फिर पूरा का पूरा कहीं कट रहा है, ठीक है, ये तो ये संगत हो जाएगा। और अगर नहीं कट रहा है कहीं भी, जैसे पैरेलल हो रहा है, समांतर हो रहा है, तो समांतर वाला असंगत होगा, बाकी दोनों जो होगा आपका इसमें क्या होगा, संगत होगा। ये असंगत, ये दोनों संगत में आएगा, ठीक है। तो हम लोग वैसे ही जैसा अभी वन को सॉल्व कर रहे थे वैसे सॉल्व करेंगे। तो चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए टू का वन में A one A two B one B two B two और सी वन सी टू। वैसे ही आप लिख दीजिए, जैसे बना रहे थे सेम टू सेम वैसे ही बनेगा। A one three A two two, यहाँ ए वन बी वन कितना है टू और बी टू कितना है माइनस थ्री और सी वन कितना है फाइव। आप इधर इधर ले आएंगे तो क्या होगा, माइनस फाइव लिख सकते हैं, माइनस फाइव। इसको इक्वेशन को एक बार सॉल्व कर लेंगे तो बेटर होगा, या फिर आप उसको भी इधर लिख सकते हैं, सिर्फ रहने दीजिए माइनस में ही लिख सकते हैं। और ये माइनस फाइव हो गया और ये माइनस सेवन, ठीक है। एक बार इक्वेशन को आप सजा के लिख दीजिए, सबको एक तरफ लेके आ सकते हैं, ठीक है। जैसे इसको मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है, जैसे three x plus two y equal to five है तो ये क्या हो जाएगा, three x plus two y minus five equal to zero. इसको एक तरफ लेके आप लिख सकते हैं और सेकंड वाला भी आप लिख लीजिएगा इस टाइप से। तो ए वन बी ए टू और B one by B two निकालते हैं हम लोग। देखिए क्या है, इसलिए A one by A two कितना हो गया three by two, B one by B two equal to आ गया टू बाई माइनस थ्री, यानी कि माइनस ऊपर आपका आ सकता है यहाँ। C one by C two equal to क्या हो गया minus five by minus seven, या माइनस माइनस कट गया तो फाइव बाई सेवन हो गया। देखिए इसमें कोई मैच नहीं कर रहा है, एक दूसरे से कोई मैच नहीं कर रहा है, यानी कि यहाँ A one by A two not equal to B one by B two not equal to C one by C two. अब देखिए इसमें जैसे A one by A two not equal to B one by B two, एक बार देख लेते हैं इसमें। देखिए इसमें सब पहले A one by A two not equal to B one by B two था, इसलिए मतलब प्रतिच्छेदित करते हुए रेखाएं हैं, प्रतिच्छेदित करते हुए रेखाएं मतलब क्या हो गया, संगत हो गया। तो आप उसमें क्या लिखिएगा, इसमें क्या है, यहाँ देखिए A one by A two अतः यह संगत है, लिखिएगा अतः यह संगत है। टू का सेकंड नंबर को बनाते हैं, क्वेश्चन टू का टू, यहाँ देखिए क्या है, A one A two B one B two C one C two. ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल है, इससे क्वेश्चन आता ही है और आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। इसलिए ऐसा जो मैं वीडियो ला रहा हूँ जिसमें आपको थंबनेल में दिखेगा exam preparation, exam preparation में आप जाके वीडियो को देखिए, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। मेरे तरफ से हम अपना हंड्रेड परसेंट कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको सुविधाएं हो जिसमें आपको आराम से क्वेश्चंस पकड़ा जाए। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। ए वन कितना है देखिए, ए वन टू है, ए वन कितना है टू है और ए टू फोर है, ठीक है, ए टू फोर। अब बी वन कितना है माइनस थ्री और बी टू कितना है माइनस सिक्स और सी वन कितना है, सी वन है एट, तो माइनस एट कर देते हैं, वैसे ही लिख देंगे इधर लाके, और ये माइनस नाइन, ठीक है, साइन चेंज कर लेंगे। अब देखिए इसमें हम लोग A one by A two लिखेंगे, जैसा लिखते हैं वैसा ही लिखेंगे A one by A two. तो A one by A two क्या होगा देखिए टू बाई फोर, यानी कि कटेगा तो one by two, one by two आ गया इसमें। अब B one by B two माइनस थ्री और माइनस सिक्स, तो आ गया माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा वन बाई टू, यानी कि वन बाई टू। और C one by C two, C one by C two equal to क्या हो जाएगा, माइनस एट माइनस नाइन, ये कैंसिल हो गया तो एट बाई नाइन हो गया यहाँ, ठीक है। अब देखिए क्या है, यहाँ A one by A two, यहाँ A one by A two equal to B one by B two और not equal to C one by C two है, ठीक है। सी वन और सी टू बराबर नहीं है, ये देखिए वन बाई टू, ये वन बाई टू, ये दोनों बराबर हो रहा है, ये नहीं है, तो आप क्या कर सकते हैं इसको एक बार देख लीजिए इसमें। अब देखिए इसमें क्या था, समांतर रेखाएं, यह मतलब समांतर रेखा मतलब कभी कटेगा नहीं तो असंगत हो गया, क्या हो गया, असंगत। आप इसको असंगत लिख लीजिए, क्या लिखिएगा, यह असंगत है, यह असंगत है, ये हो गया इसका सॉल्यूशन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री को सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ A one A two, B one B two, C one C two, A one कितना है three by two, three by two, B one कितना है नाइन, ए टू हो गया नाइन, ठीक है। और यहाँ पर बी वन कितना है, बी वन है five by three, five by three, और बी टू कितना है माइनस टेन, और C one C two, C one कितना है माइनस सेवन और इसका है माइनस फोर्टीन। देखिए इसमें A one by A two क्या होगा, three by two by nine, यानी कि ये थ्री थ्री से कट जाएगा, थ्री वन जो थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, और नीचे टू चला आएगा, one by six. B one by B two, B one by B two क्या होगा, फाइव बाई थ्री और माइनस टेन, ठीक है। ये माइनस तो ऊपर लिख देंगे, और ये फाइव वन या फाइव, फाइव टू या टेन, और ये टू थ्री नीचे चला जाएगा, मतलब माइनस वन बाई सिक्स या माइनस आ गया, ठीक है। इसमें क्या है, C one by C two, C one by C two, C one by C two कितना है, minus seven minus fourteen, minus seven by minus fourteen, minus fourteen, minus minus cancel हो जाएगा, और सेवन वन सेवन, सेवन टू जाए फोर्टीन, वन बाई टू। अब देखिए कोई किसी के साथ मैच नहीं कर रहा है, यहाँ क्या आ रहा है, A one by A two not equal to B one by B two और not equal to C one by C two. ये देखिए ये यहाँ जब ऐसा आ गया, कंफर्म है कि ये कटेगा एक बिंदु पर, तो ये क्या होगा, संगत हो जाएगा, यह संगत है, अतः यह संगत है।
ये हो गया कंप्लीट क्वेश्चन नंबर थ्री। टू का थ्री नंबर तक बन चुका। अब फोर फाइव आपका वर्क रह गया घर में, आप इसको एक बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा। प्रैक्टिस करने से आप इसको और अच्छे से सीख लीजिएगा, ठीक है। तो आप क्या कीजिए, इसको प्रैक्टिस कीजिए और अलग अलग MATHS को जो भी मैं डाल रहा हूँ वीडियो को सपोर्ट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें करिए ताकि दूसरे बच्चे भी देख पाएँ। तो ऐसे ही क्लासेस के लिए बने रहे, चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.